ये हमारा था रिटर्न वाला। कितने क्वेश्चन एंट्री है? दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। चलिए ये क्वेश्चन कर लेते हैं और करने के बाद हमारा फिर इसको फिर हमें छोटा करना पड़ेगा, है ना। ये फिर से कॉपी करते हैं। चलिए ये हमने क्वेश्चन तैयार कर लिया है एक, और इसी को करते हैं। आपको विजुअल होगा पूरा, जिसके पास बुक है वो बुक में से इजीली देख सकते हैं। यही क्वेश्चन करना है, सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर रिटर्न वाली बात है, अदरवाइज करने की कोई जरूरत नहीं है। इसके अंदर बड़े सारे ये लिखे हुए हैं एम आर जी आर, तो एम आर और जी आर का कोई काम नहीं होता है। एम आर का मतलब होता है मटेरियल रिसीट नंबर, जी आर होता है हमारा गुड्स रिसीट नंबर। जैसे किसी भी बिल लेते हो तो उसके ऊपर एक नंबर लिखा होता है, तो उस नंबर का हमें इसके अंदर कुछ भी नहीं करना, हमें बस वही क्वांटिटी, अमाउंट और टोटल के ऊपर पूरा काम करना है, ठीक है। तो सबसे पहले बोलता है स्टोर लेजर फीफो के हिसाब से बनाना है। चलो पहले से फीफो लिखा हुआ है, ढाई सौ हमारे पास पहले बैलेंस बचा हुआ है जनवरी एक को, तो सर जनवरी एक को हमारे पास बैलेंस है, तो blank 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 ढाई सौ। और कितने वाला ढाई सौ है हमारा? दस वाला, तो पच्चीस सौ। उसके बाद हमने इशू कर दिए पचास यूनिट, तो बताएगा तो है नहीं इशू में कब करा हमने इशू, डेट बताना, तो इशू कर दिए कितने यूनिट करें? पचास, तो सर पचास दस वाले ही किए होंगे, पांच सौ बचे कितने? दो सौ दस वाले दो हजार। ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब आ जाते हैं रिसीव आठ सौ यूनिट करे हैं ग्यारह रुपए के भाव से। अब ये जीआर नंबर का कोई मतलब नहीं है, जीआर नंबर कोई नहीं है। कितने रुपए से करे हैं? ग्यारह से। आठ सौ रिसीव किए हैं। कब करें हैं सर हमने? छह एक को, छह एक को परचेज या रिसीव कह लो। कितने करे हैं? आठ सौ। किस हिसाब से? ग्यारह सौ से, ग्यारह से, तो कितने हो गए? अट्ठासी सौ। अब हमारे पास दो तरीके के यूनिट हो गए, एक दो सौ एक आठ सौ। ये दस वाला, ये ग्यारह वाला, ये अट्ठासी सौ और ये दो हजार, ठीक है। इसके बाद इशू कर दिए हमने तीन सौ यूनिट, किस डेट पे? सात एक को हमने इशू कर दिए। कितने इशू कर दिए हमने? तीन सौ यूनिट। तो भैया दो सौ तो कौन सा मेथड है? फीफो, तो पुराने वाला पहले तो दो सौ तो ये चला गया होगा दस वाला, और सौ चला गया होगा हमारा ग्यारह, तो दो हजार और ग्यारह सौ। हमारे पास बचे हैं सात सौ, और वो भी ग्यारह रुपए के हिसाब से, तो सतहत्तर सौ। क्लियर है? उसके बाद रिटर्न टू वेंडर। वेंडर कौन होता है? जिससे हम सामान खरीदते हैं। तो जब कभी भी हम रिटर्न करेंगे ना, तो सिंपल सी बात है, हमारे गोडाउन से बताओ सामान क्या होगा।
वेंडर कौन होता है? जिससे सामान खरीदते हैं, सेलर। तो जब कभी भी हम रिटर्न करेंगे तो हमारे गोडाउन से सामान क्या होगा, जैसे मान लो ये मेरा गोडाउन है, तो अब जब भी रिटर्न करेंगे तो गोडाउन से मान लेते हैं ये हमारा शोरूम था, ये शोरूम है हमारा, और इधर हमारा कोई फैक्ट्री जहां से माल लेते हैं, तो जब भी रिटर्न करेंगे तो ये हमारा वेंडर कहलाएगा, है ना। तो रिटर्न करेंगे तो हमारे पास से तो सामान निकल के ही जाएगा। तो जब कभी भी रिटर्न होगा that is simple, आपको इशू के नाम से ही करना है उसको, ठीक है ना। उसको किस कैटेगरी में रखोगे? इशू, क्योंकि आपके गोडाउन में से सामान जब जा रहा होता है तो उसको इशू बोलते हैं, आ रहा होता है तो रिसीट बोलते हैं। अब कहता है जो हमने करा है ना वो जीआर नंबर तेरह वाला करा है, यानी सर ये वाला रिटर्न हुआ है आपका जीआर नंबर तेरह वाला। तो हम यहाँ पे सबसे पहले डेट कौन सा है हमारा, आठ तारीख, आठ एक को हम यहाँ पे करेंगे रिटर्न। अब जीआर नंबर तेरह, जीआर नंबर तेरह आठ सौ, और हमारे पास स्टॉक भी यही बचा हुआ है तो इसी में से निकल जाएगा। कितने यूनिट रिटर्न कर दिए हमने? बीस यूनिट, ग्यारह के हिसाब से ग्यारह दूनी दो सौ बीस। अब जो बचा हमारे पास कितने बचे? छह सौ अस्सी इंटू में ग्यारह। तो बस ये फर्क था, इसलिए हमने बोला था एक क्लास और ले लेंगे ताकि आप कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो आपको आइडिया हो जाएगा, नहीं तो मैं कल ही करा देता इसको। इसके बाद फिर 300 यूनिट बारह रुपए वाले रिसीव कर लिए आपने। किस तारीख को रिसीव करे? बारह तारीख को सर रिसीव कर लिए 300 यूनिट बारह रुपए, तो बारह छत्तीस सौ। अब बच गए आपके पास 680 ग्यारह वाले और 312 वाले, तो 3600 और चौहत्तर सौ अस्सी। इसके बाद फिर से इशू कर दिया 320। कब करे सर आपने इशू? 15 तारीख को, 15 को आपने कर दिया इशू। कितने कर दिए? 320। 320 में सारा इसी में से चला जाएगा 11 के भाव से ही, 320 इंटू में 11, तो ये आ जाएगा 3520। यहाँ कितने बच गए सर? 680 में से 320 चले गए तो 360 11 वाले और 300 बच गए 12 वाले, यानी 3600 और इंटू ग्यारह यानी उनतालीस सौ साठ। यहां तक समझ में आ रहा है सभी को? यहां तक क्लियर है? Good evening, okay. चलिए 18 तारीख को 100 यूनिट फिर से हमने रिसीव कर लिया 12 रुपए के भाव से। 18 एक को हमने रिसीव कर लिया इस भाव से, 100 यूनिट 12 के भाव से। तो सिंपल सी बात है, 100 यूनिट 12 1200। अब हमारे पास तीन टाइप के यूनिट हो गए, 360, 300 और 100, 11, 12 और ये भी 12, 1200, 3600, 3960। इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं।
ठीक है, ये मुझे टेढ़ा लग रहा है लेकिन वहां सीधा बता। चलो इसके बाद अगली एंट्री 20 तारीख को फिर से हमने क्या करा, इशू कर दिए 120 यूनिट। तो 20 एक को हमने इशू कर दिए। सर कितने इशू कर दिए, 120। तो किससे जाएगा 120, 11 वाला जाएगा। तो 120 इंटू में 11, तो आ गए हमारे 1320। अब तीन तरीके के बच गए सर, 120 माइनस 360, 240, 300 और 100, 11 12 12। आप इन दोनों को मर्ज भी कर सकते हो ऑल्दो, क्योंकि दोनों का रेट क्या है हमारा सेम है, तो कर सकते हो, अदरवाइज नहीं भी करोगे तो चलेगा। इंटू में 11, 2640, 3600 और 1200। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। रिटर्न टू वेंडर 40 यूनिट 77 नंबर वाला, यानी इसमें से हमने 77 वाले कर दिए रिटर्न। अब हमने कब किया है, किस तारीख को, 23 एक को रिटर्न कर दिया 40 यूनिट। तो 40 यूनिट किस वाला। अब आपको एक बात यह भी देखना है कि अगर आपके पास जो हम रिटर्न कर रहे हैं 77 नंबर जीआर वाला अगर आपके पास पड़ा हुआ है तो, तो रिटर्न कर दोगे। अगर मान लो बाय चांस वो आपके पास है ही नहीं, तो आपके पास जो ये पड़ा हुआ है इसी रेट से रिटर्न करोगे, चाहे मेथड लग रहा हो लीफो, चाहे मेथड लग रहा हो फी-, फीफो। तो हमारे पास तो चलो खैर पड़ा हुआ है 12 रुपए वाला, तो अब देखो मैं किससे रिटर्न करूंगा, 12 से। यहां पे हमने लीफो और फीफो को कंप्लाई नहीं किया, क्योंकि हमने जो लिया था उसके हिसाब से हमने क्या करा, रिटर्न कर दिया। 40 इंटू में 12 दैट इज 480। अब हमारे पास बचा 240, 11 वाला 300, 12 वाला 100। और ऑल्दो यहाँ पे ये भी हो सकता था कि मैं जो 40 माइनस करूं इससे कर दूं और नोट दे दूंगा कि हम फीफो को प्रॉपर तरीके से फॉलो कर रहे हैं, यही वाला माल रिटर्न हो गया है। अगर हमारे पास गुड्स पड़ा हुआ है तो वही लेके चलेंगे। ओहो हो, चलिए।
दो सौ चालीस ग्यारह, ये तो बारह वाला है ना, ये बचे हमारे कितने, चालीस तो निकल ही गए, ये हम रिटर्न कर रहे हैं ना, हाँ चालीस में से कितने बचेंगे ये साठ, बारह, तो दो सौ चालीस इंटू में ग्यारह, ये आ जाएगा छब्बीस सौ चालीस, ये आ जाएगा छत्तीस सौ, और ये आ गया साठ इंटू में बारह, सात सौ बीस। तेईस तारीख को रिसीव कर लिया हमने दस रुपये पच्चीस पैसे में। फ्रेट ऑन परचेज का कोई मतलब नहीं बनता है हमारा, जी आर छियानवे की बात कर रहा है, इसका कोई मतलब नहीं है। इशू कर दिया, दो एंट्री और रहता है, थोड़ा एडजस्ट कर देते हैं और ऊपर ले जाके हम इसको, ठीक है ना, सिर्फ दो एंट्री करना है, फिर लास्ट में आंसर चेक करना है। चलिए सर, हमने फिर क्या कर लिया, कितनी तारीख को, छब्बीस को क्या करा, रिसीव, छब्बीस एक को रिसीव कर लिया। कितने यूनिट, दो सौ, क्या रेट का, दस रुपए पच्चीस पैसे, तो टेन पॉइंट टू फाइव इंटू में दो सौ, सर दो हजार पचास का। अब हमारे पास हो गए दो सौ चालीस, हमारे पास हो गए तीन सौ, हमारे पास हो गए साठ और हमारे पास हो गए दो सौ। ये ग्यारह, ये बारह, ये बारह और ये टेन पॉइंट टू फाइव, ये आ गया दो हज़ार पचास, ये आ गया सात सौ बीस और ये आ गया छत्तीस सौ और ये आ गया छब्बीस सौ चालीस। फ्रेट का ऐसा कोई काम है नहीं जैसे अभी बताया था। अब इशू कर देते हैं। इशू कितने कर दिया आपने, ढाई सौ यूनिट कर दिया आपने, ढाई सौ। तो किस तारीख को है, तीस एक को इशू कर दिए, सिंपल सी बात है। अब ढाई सौ कौन सा जाएगा, दो सौ चालीस ये वाला और दस इसमें से आ जाएगा, तो ये आ गया छब्बीस सौ चालीस और ये आ गया हमारा बारह सौ। अब बचे कितने हमारे, दो सौ नब्बे इसमें से बच गए, साठ ये है, दो सौ ये है। टोटल देखा जाए तो बारह रुपये, बारह रुपये और दस रुपये पच्चीस पैसे। चलो टोटल कर ले सर, बस इसे टोटल करना है, इंटू में बारह, बाकी तो करा करा है, चौंतीस सौ अस्सी और ये बच जाएगा हमारा साठ इंटू में बारह, सात सौ बीस और ये बन गया हमारा दो सौ इंटू में टेन पॉइंट टू फाइव, बीस पचास। टोटल कर लेते हैं इसका क्या आता है, सात सौ बीस प्लस में चौंतीस सौ अस्सी। बुक में चेक करिए बासठ सौ पचास का हमारे पास है, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक क्वेश्चन में क्या पूछा था पता नहीं, ऊपर दे रखा है।
चेक करिए, फ्रेट का कोई यूज नहीं करना। कौन सा एक ही मेथड था या दो तीन मेथड है, दिखाओ एक बार। पेज नंबर क्या है बताओ, दिखाना है। ये लो बुक लो, ये लो। क्वेश्चन नंबर है कौन सा, पंद्रह ही है। ढाई सौ और दो सौ, हमारे पास कितना बचा हुआ है? नहीं, पचास, तीन सौ। चलिए देखिए बीस, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस। उन्होंने क्या कर रखा है आंसर में देखोगे तो मैं वही देख रहा था, ये साठ और दो सौ नब्बे को इकट्ठा कर दिया उन्होंने, जो मैं कह रहा था। तीन सौ पचास, आप ऐसे अलग अलग ही करिएगा और बाकी दो सौ अलग दिखाया। रेट सबका यही आ रहा होगा, देखो बासठ पचास टोटल आ रहा है उनका, क्या टोटल करा है नहीं करा, तो ये हमारा आंसर था इसका। तो इसमें हमने रिटर्न का देखा। सेम ऐसे कई बार क्वेश्चन में आपने क्या देखा, लॉस बाय फायर, ये एबनॉर्मल लॉस। तो लॉस बाय फायर की वजह से बताओ हमारे पास से सामान क्या होगा, आ जाएगा या निकल जाएगा, तो उसको भी हमें एज एन इशू मान के कर देंगे। जैसे कि क्वेश्चन है हमारे पास कौन सा sir, loss by fire, loss by fire ये रहा। तो सौ यूनिट आपने लॉस बाय फायर हुआ है तो सौ यूनिट को एज पर लीफो होगा तो लीफो के हिसाब से निकाल देना इशू में, और फीफो है तो फीफो के हिसाब से आपको निकालना है। तो इसको एज अ आपको क्या मानना है, इशू मान के आगे कंटिन्यू करना है। क्लियर है बताइए, कोई दिक्कत? एक मिनट आगे बढ़ते जाते हैं। पहले ये भी होमवर्क में था और मेरे लिए, और कौन सा एक ये भी मैंने बोला था नॉर्मल लॉस, इसको भी क्या मान के करोगे, इशू मान के लेस कर दोगे आप, ठीक है। तो जो क्वेश्चन मैंने लगाया था वो देख लेते हैं, बस यही था। अब बताओ कौन से में डाउट है, नंबर हम्म वन जीरो टू नहीं, टेन पॉइंट टू फाइव है। कौन सा नीचे फ्रेट, ये ये वन वन थ्री तो मैंने इशू कर तो दिया ढाई सौ, दो सौ चालीस ग्यारह वाले, दस बारह रुपए वाले। रेट कभी इशू का देते हैं?
एमआरपी नहीं है वो, वो मटेरियल रिसीट नंबर है, ठीक है ना, वो नंबर दे रखा है, ठीक है। तो अब आपके सारे, हाँ फ्रेट का कृ-, कृष्णा कोई काम नहीं है। अब आपके इसके सारे के सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, इससे ऊपर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। जो बच्चे एसओएल वाले हैं, एसओएल के स्टडी मटेरियल में भी दे रखा है, आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। कल क्लास रखेंगे हम कितने बजे? सेम टाइम शाम को सात बजे। और कल सात बजे क्लास या सवा सात बजे रखते हैं, पंद्रह मिनट लेट रखेंगे क्योंकि फिर एक इससे पहले क्लास छुट्टी होते होते टाइम लग जाता है। तो सवा सात बजे हम स्टार्ट करेंगे कल क्लास। और क्या रखने वाले हैं क्लास के अंदर सर? क्लास के अंदर हम डेप्रीशिएशन चैप्टर स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है, एक न्यू चैप्टर डेप्रीशिएशन के बाद। फिर उसके बाद जो स्टडी प्लान है उससे रिलेटेड मैंने आज वीडियो सभी को पोस्ट कर दिया है कि किस हिसाब से कौन सा चैप्टर हमें पहले करना चाहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास में। किसी का कोई डाउट है तो बताइए।